Hello friends, welcome to my channel. So friend, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं Alfred lord Tennyson की पोएम जिसका नाम है the flower. तो यहाँ पर जो फ्लावर है ये एक मेटाफर टर्म के रूप में यूज़ किया गया है। मेटाफर क्या होता है कि जब हम एक चीज़ की तुलना दूसरी चीज़ के साथ करते हैं तब उसे मेटाफर कहते हैं। सिमिल और मेटाफर है जो वो लगभग सेम होते हैं, बस सिमिल में लाइक और एज वर्ड का यूज़ किया जाता है। यानी कि जब तुलना की जाती है तो जब हम उसके बीच में डिफरेंस करते हैं तो उनके लिए वर्ड्स का भी यूज़ किया जाता है। लेकिन मेटाफर में जो वर्ड्स हैं, जिस यानी कि अगर हम किसी चीज़ के बारे में कंपैरिजन करते हैं तो उसमें वो जो वर्ड्स होते हैं लाइक एज, वो वर्ड्स यूज़ नहीं किए जाते हैं, डायरेक्ट क्या है कंपैरिजन कर दिया जाता है। तो उसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे the flower. Flower यहाँ पर जो पोइट है उनके न्यू थॉट्स से यानी कि रिलेट किया गया है। सो स्टार्ट करते हैं। पहले हम Alfred lord Tennyson के बारे में देख लेते हैं। Alfred Lord Tennyson who remain the longest serving UK poet laureate. तो Alfred lord Tennyson है जो वो यूके से बिलोंग करते थे और यूके पोइट के रूप में उन्होंने अपनी एक लंबी सर्विंग दी थी। From 1815 until his death in 1892। इन्होंने 1815 से यानी कि पोइट्रीज लिखना शुरू कर दिया था और इनकी जो डेथ है वो 1892 को हुई थी। During the six decade of his career as a poet, एक पोइट के रूप में उनका जो करियर था उसके सिक्स डेकेड्स में Tennyson had to endure criticism as well as enjoy praise and awards. तो जो टेनिसन है उन्हें बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म, आलोचना का सामना करना पड़ा था और इसके साथ ही उन्हें अपनी बहुत सारी ऐसी पोइट्रीज थी जिनके कारण उन्हें प्रेज और अवार्ड्स भी मिले थे। The flowers seem to address the less pleasing side of being a public poet. ये जो पोइम है the flower, इसमें जो पोइट है उन्होंने बताया है कि किस तरीके से एक पब, जो पब्लिक पोइट होते हैं उसे एक पोइट के रूप में कहीं ना कहीं यानी कि लेस प्लीजिंग साइड भी होता है। जहाँ पर अगर वो कोई पोइट है जो फेमस है, जहाँ पर उसे अवार्ड्स मिलते हैं, प्रेज मिलती है, तो वहीं पर दूसरी साइड उसका एक नेगेटिव साइड भी होता है। मीन्स कि कहीं ना कहीं उसको क्रिटिसाइज भी किया जाता है, उसे आलोचना का सामना भी करना पड़ता है। तो स्टार्ट करते हैं पोइम the flower. तो फ्लावर का मीन्स यहाँ पर न्यू थॉट्स के बारे में है। Alfred lord Tennyson है जो वो कहते हैं कि जब भी कोई न्यू थॉट आता है तो जो लोग हैं वो जल्दी से उसे एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं। इसके साथ ही उस न्यू थॉट को वो क्रिटिसाइज करते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि वो जो पर्सन जिसके थ्रू वो न्यू थॉट दिया जाता है कहीं ना कहीं उसका जो कॉन्फिडेंस है वो हिल जाता है। अगर लोग, अगर यानी कि वो जो पर्सन है वो लोगों की सुनेगा और अपने जो न्यू थॉट्स हैं उन्हें डेवलप करने के बजाय वहीं रोक देगा तो इससे उसे कुछ भी नहीं मिलेगा। लेकिन अगर वो लोगों की जो क्रिटिसाइज़ है, जो आलोचना है, उसे सहन करते हुए अगर वो अपने थॉट को डेवलप करेगा तो धीरे धीरे लोग उस थॉट को एक्सेप्ट करने लग जाएँगे। अगर वो थॉट अच्छा है और अगर यानी कि वो आगे जाकर बेस्ट साबित होता है तो जो लोग हैं वो ना केवल उसे एक्सेप्ट करते हैं बल्कि उसका यूज़ भी करने लग जाते हैं। सो स्टार्ट करते हैं। Once in a golden hour I cast to earth a seed. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहती हैं कि एक बार एक सुनहरे समय में I cast to earth a seed, मैंने इस पृथ्वी पर एक बीज को बोया था। अब there come a flower, और उसी बीज से क्या है एक न्यू प्लांट उग कर आया जिसमें एक फ्लावर उग गया। The people said a weed, और जब लोगों ने उस प्लांट को देखा तो कहा अ वीड। वीड का मीन्स होता है खरपतवार, यानी कि एक ऐसा पौधा, एक ऐसा प्लांट जो कि मेन प्लांट्स के साथ अपने आप ही उग जाता है, जिसे आप वेस्ट लस्ट यानी कि प्लांट भी कह सकते हो, बेकार का पौधा। तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहती हैं कि एक समय मैंने एक नए थॉट को डेवलप किया। तो यहाँ पर क्या होता है कि जब लोग उस थॉट को सुनते हैं तो जो लोग हैं वो कहते हैं कि ये तो बेकार का थॉट है। To and fro they went through my garden bore, तो जैसे ही जो लोग हैं वो मेरे गार्डन बोर यानी कि जो गार्डन है, बगीचा है, जब भी वो वहाँ से क्रॉस करते थे, and muttering discontent curse me and my flower. तो क्या होता है कि जैसे ही लोग मेरे गार्डन से यानी कि होकर गुजर कर जाते थे तब वो उस प्लांट को देखते थे। मटरिंग का मीन्स होता है अपने आप में बोलना, डिसकॉन्टेंट का मीन्स होता है असंतोष। तब क्या है कि वो उस प्लांट को देखते थे तो कहीं ना कहीं वो डिसकॉन्टेंट यानी कि असंतुष्ट होते थे उस प्लांट को देखकर, जिसके कारण वो मटरिंग करने लग जाते थे। Curse me and my flower, और मुझे और मेरे फ्लावर को क्या है कर्स करते थे। कर्स का मीन्स होता है श्राप देना, यहाँ पर क्या कह सकते हो आप, बुराई करते थे मेरी और मेरे फ्लावर की। Then it grow so tall, धीरे धीरे यही जो प्लांट है ये लंबा होने लग गया, बड़ा होने लग गया। It wore a crown of light, और जैसे जैसे ये बड़ा हुआ तो ये बहुत ज़्यादा क्या है ब्यूटीफुल होने लग गया, और इसी ब्यूटीफुलनेस के कारण यहाँ पर पोइट ने ये लाइन लिखी है it wore a crown of light, कि इसने क्या है लाइट यानी कि एक ताज पहन लिया, यानी कि इतना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा था जैसे कि इसने एक ताज पहन लिया हो। But three thieves from over the wall stole the seed by night, लेकिन एक रात को यानी कि जो मेरे बगीचे की दीवार है वहाँ से चोर क्रॉस यानी कि उस वॉल को क्रॉस कर कर मेरे बगीचे में आते हैं और इस प्लांट के जो सीड हैं, जो बीज है, उसे स्टोल मीन्स चुरा कर ले जाते हैं। Sowed it far and wide, and इसके साथ ही वो जो बीज हैं उसे वो दूर दूर जगह पर क्या है वो देते हैं।
By every town and tower till all the people cried splendid is the flower. तब क्या होता है कि जब चोर इसे दूर दूर तक यानी कि बो देते हैं और वो जो बीज को बो देने से जो भी प्लांट्स लगते हैं तो उसमें क्या है फ्लावर्स लग जाते हैं। तो एवरी टाउन एंड टॉवर, तो हर एक जो टाउन, हर एक जो शहर और वहाँ के जो लोग हैं वो क्या कहते हैं, स्प्लेंडेड इज़ the flower, कि ये जो फ्लावर है वो कितना शानदार है, ये फ्लावर कितना अच्छा है। तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि जब मैंने न्यू थॉट को जन्म दिया था, जब मैंने उस नए थॉट के बारे में, नए विचार के बारे में बताया था, तब जो लोग हैं वो उसे क्या है क्रिटिसाइज़ करते थे, उसकी आलोचना करते थे। लेकिन जैसे जैसे वो थॉट डेवलप हुआ तब कोई और जब उसे चुरा कर ले गया, जब कोई और उस न्यू थॉट का यूज़ करने लग गया, तब वही जो लोग हैं जो उसको क्रिटिसाइज़ करते थे वही लोग कह रहे हैं कि ये कितना अच्छा विचार है। तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि जो लोग हैं वो किसी एक पर्सन के द्वारा दिए गए थॉट को जल्दी से एक्सेप्ट नहीं करते हैं, लेकिन जैसे जैसे वो डेवलप होता रहता है और जब वो उस थॉट को हर एक जगह पर देखते हैं तब क्या है कि वो उस थॉट को अच्छा मानने लग जाते हैं। Read my little fable, he that run may read, most can raise the flower now, for all have got the seed. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि तुम पढ़ सकते हो मेरी ये कथा, जिसमें बताया है कि किस तरीके से जब जो चोर हैं उन्होंने उस बीज को चुरा लिया और हर एक जगह पर बो दिया, तो किस तरीके से जो लोग हैं उन्होंने उन सीड्स को प्राप्त कर लिया और वहाँ पर क्या है खुद ने भी वहाँ पर प्लांट्स लगा दिए। Most can raise the flower now, यानी कि अब लगभग सभी लोगों ने क्या है उन प्लांट्स को, उन फ्लावर्स को लगा लिया है। For all have got the seed, अब सबके पास उस प्लांट के सीड बीज हैं। And some are pretty enough and some are poor indeed. लेकिन क्या है कि सबके पास बीज तो हैं, लेकिन उन बीज से जो प्लांट है, जो फ्लावर है, कुछ के तो बहुत ज़्यादा अच्छे हैं लेकिन कुछ के अच्छे नहीं हैं। सम आर प्रीटी इनफ, यानी कि कुछ के तो बहुत ज़्यादा प्रेटी हैं, but some are poor indeed, लेकिन कुछ के अच्छे नहीं हैं। And now again the people call call it but a weed. तो जिन लोगों के अच्छे नहीं थे फ्लावर्स, जिन लोगों के फ्लावर्स अच्छे नहीं लगे, वो जो लोग हैं वो क्या कह रहे हैं कि ये एक वीड है, ये एक बेकार का पौधा है। सो होपफुली आपको ये जो पोइम है वो समझ में आ गई होगी। इसमें जो पोइट है वो मेन यही कहना चाहते हैं, जब भी कोई न्यू थॉट आता है तो लोगों के द्वारा क्रिटिसाइज़ किया जाता है, लोग जल्दी से किसी भी नए थॉट को एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पर जो पोइट है जब उन्होंने भी एक नया थॉट दिया था तब उन्हें भी आलोचना का सामना करना पड़ा था। तो इस तरीके से जो पोइट है वो बताती हैं कि अगर आप एक पब्लिक पोइट हो तो जहाँ पर आप अगर आपको प्रेज मिलती है, अवार्ड्स मिलते हैं, तो दूसरी तरफ आपका एक लेस प्लीजिंग साइड भी होता है एज ए पोइट। पोइट के रूप में कहीं ना कहीं आपको आलोचना का सामना भी करना पड़ता है।
सो होपफुली आपको ये जो पॉइंट है वो समझ में आ गई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो like my video, subscribe my channel. Thank you friends for watching my video. Thank you.